जीता है हिंदुस्तान, हारा है पाकिस्तान, किस तरह से गया है इन दोनों टीमों के लिए ICC T twenty world cup का पहला पहला मुकाबला, वो मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। Cricket In India के चैनल पर हैं आप, जहां हमने देखा है आज भारतीय क्रिकेट टीम की काफी सुदृढ़ शुरुआत हुई है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की तैयारियों में, जहां उन्होंने ऑस्ट्रेलिया को मात दी मोहम्मद shami के शानदार आखिरी ओवर के चलते, viratkohli के बेहतरीन फील्डिंग परफॉर्मेंस के चलते और साथ ही में suryakumaryadav klrahul के बल्ले से जो अर्धशतक आए, जिसकी बदौलत भारत ने ऑस्ट्रेलिया को एक तरफा करके तो नहीं लेकिन एक रोमांचक मुकाबले में अपने नाम पे जीत अर्जित की। लेकिन दूसरी तरफ से एक तरफा करके मुकाबले को अपने नाम पर किया है Eng ने, जिनको पहले बल्लेबाजी करते हुए पाकिस्तान ने केवल 161 रनों का छोटा सा लक्ष्य दिया और उसे सिर्फ 15 ओवर्स में मुकम्मल कर लिया Eng के बल्लेबाजों ने, जिसके अंदर हमने देखा Ben Stokes, Liam Livingstone, Harry Brook और साथ ही में सैम करन की तरफ से आतिशी बल्लेबाजी शॉट्स आए, जहां पर पाकिस्तान को हार का सामना करना पड़ा है अपने पहले वार्म अप मुकाबले में और भारत को एक शानदार जीत मिली है। हालांकि आज पाकिस्तान के लिए बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान नहीं खेल रहे थे, लेकिन फिर भी बाकी सारी पाकिस्तानी टीम की जो सबसे बड़ी कमजोरी रही है उनकी बल्लेबाजी, वो आज एक मर्तबा फिर से सामने आई, जहां शान मसूद के अलावा मिडल ऑर्डर के सभी बल्लेबाज हमें फेल होते हुए नजर आए हैं। हालांकि यहां बात यह है, जीता हिंदुस्तान, हारा है पाकिस्तान अपने पहले पहले वार्म अप मुकाबलों में। क्या कुछ लगता है आपको दोनों टीमों की आज की परफॉर्मेंस को देखते हुए? क्या लगता है 23 अक्टूबर को भारत जीत रहा है या पाकिस्तान अपने अपने वर्ल्ड कप के पहले मुकाबले में? दीजिए अपनी राय हमें कमेंट सेक्शंस में और साथ ही में सब्सक्राइब कर दीजिए हमें यूट्यूब पे, फॉलो कर लीजिए फेसबुक पे, जानने के लिए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से जुड़ा हर एक लेटेस्ट अपडेट, वो भी सबसे पहले।